Welcome back friends, तो मैं फिर से आप लोग के लिए एक windows 11 का ट्यूटोरियल लेकर आ चुका हूँ। सो आज का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, सो प्लीज़ इस वीडियो को जरूर एंड तक देखें। अगर आप एंड तक नहीं देखेंगे तो प्रॉब्लम आ सकते हैं। आई थिंक आप लोग जानती होंगे जो dev channel and beta channel में एक new media player लॉन्च हुई है। अगर आप सोच रहे होंगे जो मैं windows 11 कोई भी version में अगर आप same to same media player को इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं तो ये पॉसिबल होगा? यस, पॉसिबल हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको कुछ कस्टमाइजेशन करना पड़ेगा, देन उसके बाद ही आप उस जो new media player है उसका आप इंस्टॉलेशन कर पाएंगे windows 11 सिस्टम में। आपके सामने कोई भी version है, कोई भी version में आप इंस्टॉलेशन कर पाएंगे। तो चलिए आज हम लोग देखते हैं step by step. तो पहले मैं आप लोग के लिए version चेक करके दिखा देता हूँ। जो देखिए मेरे पास जो version है twenty one H two O S build क्या है two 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 triple zero dot three seven six. तो चलिए देखते हैं step by step. तो देखिए windows 11 का जो बाय डिफॉल्ट जो media player है, जो देखिए ग्रुप म्यूजिक, जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए ग्रुप म्यूजिक, तो देखिए इसको आपको इंस्टॉलेशन करना पड़ेगा। इंस्टॉलेशन करने के बाद ही आपका जो new media player है उसको आपको इंस्टॉलेशन करना पड़ेगा। इंस्टॉलेशन करने के बाद आप देख पाएंगे जो देखिए इसका लुक ही टोटली चेंजेस हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं step by step. इससे पहले अगर आप लोग ने अभी तक भी networking guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। इससे क्या होगा, मैं जब भी नए वीडियो दूंगी तो पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आप लोग वीडियो देख के चले जाते हो, सब्सक्राइब नहीं करते, सो प्लीज़ इस वीडियो को देखने के बाद जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। यहाँ पर आपको बेसिक टू एडवांस लेवल की networking tutorial and T double question answer भी मिल जाएगा। आप लोग लाइक एंड शेयर कुछ नहीं करते तो देखिए एक लाइक से बहुत सारा मोटिवेशन मिलती है। सो प्लीज इस वीडियो को देखने के बाद लाइक एंड शेयर दोनों ही करिए। देन उसके बाद हम लोग मूव करते हैं कैसे new media player को इंस्टॉलेशन करेंगे windows 11 सिस्टम में। तो चलिए यहाँ पर आपको इस इसी वेबसाइट में आना पड़ेगा। तो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन लिंक में इसका लिंक दे दूंगी, नहीं तो अगर आप थोड़ा सा सर्च करेंगे तो आपको इजीली मिल जाएगा। तो देखिए यह है वेबसाइट। देन उसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है जो देखिए बहुत सारा इन्फॉर्मेशन। जो देखिए यहाँ पर अगर आप ड्रॉप डाउन बटन में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर U R L link, product I D, package family name and category ID. तो यहाँ पर आपको पैकेज फैमिली नेम में सिलेक्ट करना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर भी बहुत सारा ऑप्शन है जो देखिए स्लो, आरपी, रिटेल, फास्ट। तो यहाँ पर आपको फास्ट चूज करना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर आपको एक सैंपल डेटा देना पड़ेगा। जो देखिए सैंपल डेटा क्या है, जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए ये है नेम। तो अगर आप इस नेम को टोटली कॉपी करना चाहते हैं तो कॉपी कर लीजिए, तो आपके लिए और भी बेनिफिट हो सकती है। देन उसके बाद यहाँ से मैं पेस्ट करता हूँ। पेस्ट करने के बाद यहाँ पर जस्ट फॉर जनरेट बटन में क्लिक करता हूँ। जनरेट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए लोडिंग होना स्टार्ट हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आप थोड़ा सा पेज को स्क्रॉल डाउन कर लीजिए। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए बहुत सारे यहाँ पर इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। बट यहाँ से हम लोग कैसे जो new media player है उसको फाइंड करेंगे। तो चलिए उसका जो ओरिजिनल नेम है जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए ये है नेम। तो चलिए मैं इसको टोटली कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद यहाँ पर आप कीबोर्ड से कंट्रोल ए बटन को प्रेस कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपके सामने फाइंड का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग ने जो नेम कॉपी किए थे यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। पेस्ट करने के बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए ये है ओरिजिनल जो फाइल एंड इसका जो साइज है thirty four M B. I hope आप लोग को डाउनलोड करने में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो जस्ट यहाँ पर आप क्लिक बटन में कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए डाउनलोडिंग होना स्टार्ट हो चुका है। जो देखिए देन उसके बाद यहाँ पर ब्लॉक करिए तो यहाँ पर आपको जो थ्री डॉट्स दिखाई दे रही है, जस्ट यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कीप बटन का यहाँ पर एक ऑप्शन है, जस्ट कीप बटन में क्लिक करिए। देन उसके बाद कीप एनीवे में क्लिक कर दीजिए। एनीवे में क्लिक करने के बाद फाइनली ये डाउनलोड कंप्लीट हो चुका है। जो देखिए ये फाइल आपको कहाँ पर मिलेगा, ये फाइल आपको डाउनलोड्स फोल्डर के अंदर मिल जाएगा। जो देखिए हम लोग डाउनलोड्स फोल्डर के अंदर आ चुके हैं। देन उसके बाद जो भी काम था ब्राउजर का कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर मैं मिनिमाइज कर लेता हूँ। देन उसके बाद आपके सिस्टम में सेवन जिप software होना चाहिए। अगर आपके पास सेवन जिप software नहीं है तो आप इंस्टॉलेशन कर लीजिए। देन उसके बाद इसको कंटिन्यू करिए। तो देखिए मेरे पास पहले से सेवन जिप software Avalable है तो मैं इसके लिए दोबारा इंस्टॉलेशन नहीं करूँगी। देन उसके बाद इस यहाँ पर जो सेटअप फाइल दिखाई दे रही है इसके ऊपर आप राइट क्लिक करिए। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको शो मोर ऑप्शन में जाना पड़ेगा। शो मोर ऑप्शन में जाने के बाद सेवन जिप में जाना पड़ेगा। सेवन जिप में जाने के बाद यहाँ पर जो देखिए एक्सट्रैक्ट टू बोल के जो यहाँ पर नेम दिखाई दे रही है, जस्ट इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो एक्सट्रैक्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। जो देखिए सेम टू सेम यहाँ पर एक्सट्रैक्ट हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर एक्सट्रैक्ट जो फोल्डर हुआ है तो इसके अंदर हम लोग जाएंगे। तो चलिए यहाँ पर हम लोग आ चुके हैं। देन उसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा लास्ट में आपको आना पड़ेगा। जो देखिए लास्ट में यहाँ पर आपके सामने जो देखिए app eleven dot two one one zero three four dot zero X sixty four and यहाँ पर सेम टू सेम नाम की है, यहाँ पर 32 बिट एंड 64 बिट दोनों यहाँ पर अवेलेबल है। आई थिंक आप लोग जानते ही होंगे जो Windows 11 64 बिट ही अवेलेबल है, 32 बिट अवेलेबल नहीं है। तो देखिए इसको एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो इसके ऊपर आप फिर से राइट क्लिक करिए। राइट क्लिक करने के बाद शो मोर ऑप्शन में आइए। देन उसके बाद सेवन जिप में आइए। देन उसके बाद एक्सट्रैक्ट टू बटन में क्लिक कर दीजिए। एक्सट्रैक्ट टू बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कर लीजिए। जो देखिए सेम टू सेम यहाँ पर एक फोल्डर क्रिएट हो चुका है। देन उसके बाद इस फोल्डर को हम लोग ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ कस्टमाइजेशन करना पड़ेगा। अगर आप यहाँ पर कोई भी गड़बड़ कर देंगे तो बाद में जाके आपको प्रॉब्लम आ सकती है। तो देखिए यहाँ पर आपके सामने जो देखिए एक फाइल मिलेगा जो देखिए एपेक्स मेन फास्ट, जो देखिए एपेक्स मेन फास्ट कौन सा है, जो देखिए एक्सएमएल डॉक्यूमेंट्स, जो देखिए ये है। तो देखिए इसके ऊपर आप राइट क्लिक करिए। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको शो मोड ऑप्शन में जाना पड़ेगा। शो मोड ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पर आपको एडिट ऑप्शन में जाना पड़ेगा। एडिट ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए एक नोटपैड ओपन हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको वर्जन को चेंजेस करना पड़ेगा। अगर आप वर्जन को चेंजेस नहीं करेंगे तो ये प्रॉपरली वर्क नहीं भी कर सकती है। तो देखिए यह है वर्जन जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए हम लोग इस वर्जन को चेंजेस करेंगे। तो चलिए यहाँ पर हम लोग जो देखिए ten dot zero dot two two four seven one जो है एंड यहाँ पर डॉट जीरो जो देखिए इसको हम लोग चेंजेस करेंगे। जो देखिए वन सेवन एंड फोर इसको हम लोग ने रिमूव कर लिया है। देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग टाइप करेंगे ट्रिपल जीरो, जो देखिए जो देखिए टोटल क्या है, जो देखिए zero dot zero dot two two triple zero dot zero, जो देखिए यह है टोटली वर्जन। देन उसके बाद आप इस नोटपैड को जरूर सेव करिए, अगर आप सेव नहीं करेंगे तो प्रॉब्लम आ सकती है। तो यहाँ पर हम लोग ने टोटली सेव कर लिया है। देन उसके बाद इस नोटपैड का जो भी काम था कंप्लीट हो चुका है, मैं इसको क्लोज कर चुका हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ फाइल्स एंड फोल्डर को रिमूव करना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पर आपको फर्स्ट जो फोल्डर को रिमूव करना पड़ेगा, जो देखिए यहाँ पर फर्स्ट जो दिखाई दे रही है एपेक्स मेटा डेटा, तो इसको मैं डिलीट करना पड़ेगा। अगर आप डिलीट नहीं करेंगे तो प्रॉब्लम आ सकती है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है जो देखिए कंटेंट टाइप्स, जो देखिए एक्सएमएल डॉक्यूमेंट, तो देखिए इसको भी डिलीट करना पड़ेगा। देन उसके बाद एपेक्स ब्लॉक मैप, जो देखिए यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है, ये भी एक्सएमएल डॉक्यूमेंट्स है, तो देखिए इसको भी सिलेक्ट करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपको और भी एक फाइल डिलीट करना पड़ेगा, जो देखिए एपेक्स सिग्नेचर, जो देखिए डॉट पी सेवन एक्स, जो देखिए इस टोटल इस फोर फाइल को सिलेक्ट करने के बाद आप shift delete and enter button को एक साथ प्रेस करिए, यहाँ से टोटली रिमूव हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर टोटली जो भी काम था कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग इस फोल्डर को मिनिमाइज कर लेते हैं। देन उसके बाद यहाँ पर आपको सेटिंग्स को ओपन करना पड़ेगा। तो चलिए इस बार हम लोग सेटिंग्स को ओपन कर चुका हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर आपको प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी ऑप्शन में आना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर आपको फॉर डेवलपर ऑप्शन में जाना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर ये जो ये जो new media player लॉन्च हुई है, ये only dev channel and beta channel में ही अवेलेबल है, फाइनल वर्जन में अभी तक भी रिलीज नहीं हुआ है। तो इसके लिए यहाँ पर आपको डेवलपर मोड को ऑन करना पड़ेगा। अगर आप डेवलपर मोड को ऑन नहीं करेंगे तो प्रॉपरली वर्क नहीं भी कर सकते हैं। तो इसके लिए बेटर ऑप्शन है आप डेवलपर ऑप्शन को ऑन कर दीजिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपके सामने येस और नो का ऑप्शन आ जाएगा। जस्ट यहाँ पर आपको येस बटन में क्लिक करना पड़ेगा। येस बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो भी काम था कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए मैं सेटिंग्स को क्लोज कर लेता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर आपको इस बार पावर शेल ऑन करना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ से मैं पावर शेल को ऑन कर लेता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर पावर शेल को जब भी आप ऑन करेंगे तो यहाँ पर आपको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर ओपन करना पड़ेगा। अगर आप रन एज एडमिनिस्ट्रेटर ओपन नहीं करेंगे तो प्रॉब्लम आ सकती है। जो देखिए फाइनली पावरशेल यहाँ पर ओपन हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ कमेंट अप्लाई करना पड़ेगा। तो कमेंट क्या है इस बार हम लोग देखते हैं। जो देखिए ये है टोटली कमेंट। अगर आप इस कमेंट को नोट डाउन करना चाहते हैं तो नोट डाउन कर लीजिए, तो आपके लिए बेनिफिट हो सकती है। तो चलिए यहाँ पर जो बाय डिफॉल्ट जो windows 11 का जो ओल्ड म्यूजिक प्लेयर है उसको पहले रिमूव करना पड़ेगा। रिमूव करने के लिए जो देखिए ये है टोटली कॉमन। तो चलिए मैं इसको टोटली कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद यहाँ पर पावरशेल में पेस्ट करता हूँ। देन उसके बाद एंटर बटन को प्रेस करता हूँ। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद आप देख पाएंगे जो देखें ये प्रॉपरली अनइंस्टॉलेशन हो चुका है windows 11 सिस्टम से। जो देखिए ये टोटली कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद नेक्स्ट कॉमन क्या है इस बार हम लोग देखते हैं। जो देखिए ये है टोटली नेक्स्ट कॉमन। तो चलिए इसको भी टोटली कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद यहाँ पर पावरशेल में पेस्ट करता हूँ। पेस्ट करने के बाद यहाँ पर आपको एक स्पेस देना पड़ेगा। स्पेस देने के बाद यहाँ पर जो हम लोग ने जो फोल्डर के अंदर जो भी काम किए थे उस फोल्डर के अंदर आपको आना पड़ेगा। आने के बाद यहाँ पर आपको जो देखिए एपेक्स मेन फर्स्ट बोल के यहाँ पर एक XML फाइल है। जो देखिए एपेक्स मेन फास्ट, जो देखिए ये है XML डॉक्यूमेंट। तो देखिए इसके ऊपर आप राइट क्लिक करिए। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप दिखाई दे रही है जो देखिए कॉपी एज पाथ। तो जस्ट यहाँ पर आप कॉपी एज पाथ में क्लिक कर दीजिए। देन उसके बाद इसका जो भी पाथ है ये टोटली कॉपी हो जाएगा। देन उसके बाद यहाँ पर इसको पेस्ट कर दीजिए। जो देखिए ये है टोटल जो देखिए पाथ, जो देखिए at hyphen apex package space hyphen register, then उसके बाद इसका जो टोटल पाथ है। देन उसके बाद आप कीबोर्ड से एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद आप देख पाएंगे जो देखिए इंस्टॉलेशन होना स्टार्ट हो चुका है। ये इंस्टॉलेशन होने में ज़्यादा टाइमिंग नहीं लेती है। जो देखिए यहाँ पर कोई भी एरर आना नहीं चाहिए। अगर एरर आ जाती है तो मान के चलिए आपने कोई भी गड़बड़ कर दिया है, इसके लिए ये एरर आ रही है। जो भी मैं प्रोसीड्योर दिखा दे रहा हूँ सेम टू सेम प्रोसीड्योर का अगर आप फॉलो करेंगे तो कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। जो भी काम था यहाँ पर टोटली कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद मैं पावरशेल को क्लोज कर लेता हूं। देन उसके बाद यहाँ पर फाइनली जो media player हम लोग ने इंस्टॉलेशन किया है ये सक्सेसफुली हुआ है कि नहीं एक बार हम लोग चेक करके देखते हैं। तो चलिए सर्च बटन में जाने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए media player, नहीं तो आप सर्च भी कर सकते हैं। देन उसके बाद यहाँ हम लोग media player को ऑन करते हैं। ऑन करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए media player यहाँ पर प्रीव्यू दिखाई दे रही है। तो देखिए यहाँ पर आप कोई भी कस्टमाइजेशन कर पाएंगे। जो देखिए ये है windows 11 का new media player जो dev channel and beta channel में अवेलेबल है। तो देखिए यह है सेटिंग्स का ऑप्शन। अगर आप सेटिंग्स में जाके भी और भी डिटेल्स में रीड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप रीड भी कर पाएंगे। सो आई होप आप लोग को टोटली समझ में आ चुका होगा जो देखिए new media player को कैसे इंस्टॉलेशन करते हैं Windows 11 सिस्टम में। अगर आपके पास कोई भी वर्जन है Windows 11 का, जो भी मेथड यहाँ पर मैंने दिखाया है सेम टू सेम मेथड का अगर आप अप्लाई करेंगे तो आप ऑटोमेटिकली आप देख पाएंगे जो देखिए new media player installation हो जाएगा। जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं।
media player preview. I hope आप लोग को क्लियर हो चुका होगा। अगर फिर भी कोई भी डाउट आ रही है, कुछ भी क्वेश्चन आ रही है तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जरूर दे दीजिए, तो मैं आप लोग के लिए जरूर हेल्प कर दूंगी। आई थिंक आप लोग जानते ही होंगे जो networking guruji नाम से एक फेसबुक का पेज है एंड ट्विटर का भी पेज है। अगर आपने फॉलो नहीं किया होगा तो आप जरूर फॉलो कर लीजिए, तो आपके लिए बेनिफिट हो सकती है। तो वहाँ पर भी मैं बहुत सारा इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ। अगर आप लोग ने अभी तक भी networking guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। इससे क्या होगा, मैं जब भी नए वीडियो दूंगी तो पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आप लोग वीडियो देख के चले जाते हो, सब्सक्राइब नहीं करते, सो प्लीज़ इस वीडियो को देखने के बाद आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। आप लोग लाइक एंड शेयर कुछ नहीं करते हैं तो देखिए एक लाइक से बहुत सारा मोटिवेशन मिलती है। सो प्लीज़ इस वीडियो को देखने के बाद आप जरूर लाइक एंड शेयर दोनों ही करिए। अगर आप सोच रहे होंगे जो windows 11 के ऊपर अगर आप और भी डिटेल्स में ट्यूटोरियल जानना चाहते हैं तो यहाँ पर आप पहले से आप देख सकते हैं, यहाँ पर बहुत सारा ट्यूटोरियल अवेलेबल है। नहीं तो आप डायरेक्टली प्लेलिस्ट में जाके भी देख सकते हैं। जो देखिए यहाँ पर मैंने एक प्लेलिस्ट क्रिएट किया है जो देखिए windows 11 का ऑलमोस्ट 37 वीडियोस अवेलेबल है। अगर आप देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, नहीं तो मैं कोशिश करूँगी इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन लिंक में, नहीं तो मैं आई बटन में इसका लिंक जरूर दे दूंगी, आप जरूर फॉलो कर लीजिए तो आपके लिए बेनिफिट हो सकती है। अगर आप सोच रहे होंगे जो windows 11 सिस्टम में न्यू नोटपैड को कैसे इंस्टॉलेशन करेंगे विंडोज़ का Any version में, तो मैं इसके ऊपर पहले से एक ट्यूटोरियल क्रिएट किया हूँ, आई थिंक आप लोग ने देखा होगा। अगर नहीं देखा होगा तो आप प्लीज़ इस ट्यूटोरियल को जरूर देख लीजिए। जो देखिए windows 11 का जो न्यू नोटपैड है वहाँ पर बहुत कुछ चेंजेस हो चुका है। अगर आप इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं तो इसको देख के आप इंस्टॉलेशन भी कर पाएंगे। आई होप आप लोग को क्लियर हो चुका होगा। अगर आप लोग का कोई भी सिस्टम रिलेटेड नहीं तो नेटवर्किंग रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन है तो वो भी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जरूर दे दीजिए, तो मैं वो भी आप लोग के लिए जरूर हेल्प कर दूंगी। दोस्तों आप लोग कौन सा टॉपिक के ऊपर ट्यूटोरियल चाहते हैं वो भी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जरूर दे दीजिए, तो मैं आने वाले दिन में उस टॉपिक के ऊपर मैं जरूर ट्यूटोरियल दे दूंगी। तो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन लिंक में इसका भी लिंक दे दूंगी, अगर आप लोग यहाँ से डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से इजीली डाउनलोड भी कर पाएंगे। जो देखिए आपको इसी वेबसाइट में आना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर जो भी मैंने मेथड दिखाया है सेम टू सेम मेथड को अप्लाई करने के बाद यहाँ पर इस फाइल को डाउनलोड करना पड़ेगा। डाउनलोड करने के बाद आप इजीली उसको इंस्टॉलेशन कर पाएंगे। आई होप क्लियर हो चुका होगा। जो देखिए यह है windows 11 का new media player जो dev channel and beta channel में अवेलेबल है। सो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन लिंक में मैं फेसबुक एंड ट्विटर का भी पेज का लिंक दे दूंगी, आप जरूर फॉलो कर लीजिए। तो वहाँ पर भी मैं आप लोग के लिए बहुत सारे इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ।